किसान बिल को रद्द करवाने के लिए देश के अन्नदाता पिछले आठ महीनों से आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन सरकार के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। सरकार बातचीत करने का प्रस्ताव तो दे रही है, लेकिन उस पर भी सरकार ने अपनी शर्तें रखी हैं। सरकार का कहना है कि हम बिलों में बदलाव कर सकते हैं, लेकिन उन्हें रद्द नहीं कर सकते। वहीं दूसरी तरफ किसान अपनी बात पर अड़े हुए हैं और इसी तनातनी के बीच kisan andolan को आज पूरे आठ महीने हो चुके हैं और अब किसानों के सब्र का बांध टूट चुका है। और भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait ने बड़ा ऐलान किया है। तो क्या होगा किसानों का अगला कदम, देखिए इस रिपोर्ट में।
किसान बिल को रद्द करने की किसानों की कोशिश पिछले आठ महीनों से जारी है, लेकिन नतीजा शून्य है, जिसको देखते हुए किसानों ने मानसून सत्र के दौरान जंतर मंतर पर किसान संसद भी लगाई है। किसानों का कहना है, जब तक मानसून सत्र चलेगा, किसान संसद भी चलेगी। और आज किसान संसद में महिला शक्ति देखी गई, जिसमें 200 महिलाओं ने प्रदर्शन किया। वहीं सरकार की तरफ से किसानों की बात को अनसुना किए जाने से नाराज भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait ने सरकार को धमकी भरे अंदाज में कहा कि हम लखनऊ को दिल्ली बनाएँगे। Rakesh Tikait ने कहा, हम किसानों के बीच जाएँगे। पाँच सितंबर को मुजफ्फरनगर में बड़ी किसान पंचायत का आयोजन किया जाएगा। कैमरा और कलम पर पहरा लगाया जा रहा है। पूरे देश को कैप्चर करके रखा गया है। जब तक तीन कानून वापस नहीं होंगे, हमारा आंदोलन वापस नहीं होगा। हम लखनऊ को भी दिल्ली बनाने का काम करेंगे। लखनऊ के चारों तरफ रास्ते बंद करने का काम किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा, यूपी आंदोलन का प्रदेश है, चार साल से गन्ने का रेट नहीं बढ़ाया, बारह हजार करोड़ रुपए का अब तक बकाया है। योगी सरकार ने गन्ने में एक रुपया नहीं बढ़ाया। सात आठ राज्यों में किसान को बिजली फ्री है, लेकिन यूपी में ऐसा नहीं है। गुजरात की सरकार को पुलिस चलाती है, कुछ ऐसा ही यूपी में भी होने वाला है, जहाँ राज्य को पुलिस स्टेट बनाने की तैयारी है। टिकैत ने आगे कहा, हमने बंगाल में मुख्यमंत्री से मुलाकात की, लेकिन इसमें क्या गुनाह है? हम किसी से किसी को वोट देने की अपील नहीं करेंगे। किसान चुनाव नहीं लड़ेगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी के साथ होने के दावे गलत हैं। खालिस्तानी समर्थकों को कॉल करके संसद आने की अपील से kisan andolan का कोई लेना देना नहीं है। हम 14 अगस्त को ट्रैक्टर परेड करेंगे। बता दें कि किसान नेता Rakesh Tikait ने 15 अगस्त को झंडा फहराने की बात भी की। टिकैत के अलावा योगेंद्र यादव ने कहा कि इस मिशन में यूपी उत्तराखंड में रैली, महापंचायत आयोजित किए जाएँगे। इस मिशन में राष्ट्रीय मुद्दों के साथ साथ राज्य के मुद्दे भी उठाने का काम होगा। यूपी सरकार ने कुछ समय पहले एमएसपी पर दाने दाने की खरीद के दावे किए थे। हमने आंकड़े इकट्ठा किए तो यूपी में गेहूँ की पैदावार 308 लाख टन होती है। 20 जुलाई तक के आंकड़े के मुताबिक छप्पन लाख आठ हजार टन यानी 18 प्रतिशत खरीद हुई है। Rakesh Tikait के बयान से ये तो साफ है कि किसानों ने सरकार के खिलाफ अपने इरादे और मजबूत कर लिए हैं। ऐसे में सरकार कब तक कर पाएगी किसानों की गुहार को अनसुना। DB Live की रिपोर्ट।